बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम friends and welcome back to my channel cook with Deeba. तो रेसिपी की तरफ जाने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें। तो आज मैं सबकी फेवरेट रेसिपी लेकर आई हूँ, मटर पुलाव। हर किसी को पसंद होता है। तो चलिए चलते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स की तरफ। घी या ऑयल मेरे पास एक कप है, दो दरमियानी साइज़ के प्याज हैं, एक कप दही है, दो दरमियानी साइज़ के टमाटर हैं, लहसुन अदरक का पेस्ट एक टेबल स्पून, एक किलो मटर है, इनको मैंने छील लिया है, तीन पाव चावल हैं, इनको मैंने आधा घंटा पहले भिगो लिया था। करी पत्ता एक अदद, नमक हस्बे ज़रूरत, लाल मिर्च हाफ टी स्पून, पिसा गरम मसाला हाफ टी स्पून, ज़ीरा हाफ टेबल स्पून, थोड़ा सा साबुत गरम मसाला, खुश्क धनिया हाफ टी स्पून। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम अपनी देगची में घी डालेंगे, डाल के इसको गर्म करेंगे और चम्मच का चलाते जाएंगे ताकि घी गर्म हो जाए। जब अच्छा सा गर्म हो जाए तो इसमें प्याज डालूंगी मैं, डाल के फ्राई करना शुरू करूंगी। इसको हमने गोल्डन होने तक फ्राई करना है। प्याज हमारा गोल्डन हो चुका है। अब इसमें मैं टमाटर डालूंगी और टमाटर डालकर मैं इसको अच्छी तरह से मिक्स करके हिलाती जाऊंगी ताकि टमाटर हमारे सॉफ्ट हो जाएं। साथ ही इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दूंगी, डाल के फ्राई करूंगी। अब इसमें हम अपने मसाले डाल देंगे, करी पत्ता, ज़ीरा और जो साबुत गरम मसाला था हमारे पास वो डाल के फ्राई करेंगे। और टमाटर भी हमारे सॉफ्ट हो चुके हैं। अब इसमें हम दही डाल देंगे और दही में पहले मसाले डालूंगी। जितने भी हमारे पास पिसे हुए मसाले थे वो सारे दही में डालेंगे ताकि उनका अच्छा सा फ्लेवर निकले। दही में डाल के उसको मिक्स करेंगे, फिर उसके बाद डालेंगे। अब इसमें सारे मसाले डाल देंगे। अब ये दही और मसाले डाल के हम इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और पकाएंगे ताकि सारे मसाले अच्छी तरह से पक जाएं और इनकी खुशबू निकल आए। दही डालने से हमारे चावल बहुत सॉफ्ट और खिले खिले बनेंगे और टेस्टी होंगे। और ये काली मिर्च मैंने डाल दी है पिसी हुई।
हिलाते जाएंगे इसको। अब साथ ही हम इसमें मटर डाल देंगे। मटर डाल के फ्राई करेंगे। दो तीन मिनट इसको फ्राई करेंगे, फिर इसमें पानी डाल देंगे। यहाँ पर डेढ़ गिलास पानी डाला है मैंने इसमें। डाल के इसको मिक्स करूँगी। अच्छी तरह से इसको फ्राई कर लूँगी। और साथ ही इसको 10 मिनट के लिए पकाएंगे हम, ताकि मटर गल जाए। 10 मिनट हो चुके हैं, मटर हमारे गल चुके हैं, देखने से ही पता चल रहा है। अब इसमें चावल डाल देंगे। चावल डाल के अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि सब कुछ आप इसमें मिल जाए। अभी इसमें तीन ग्लास पानी डालूंगी। आहिस्ता आहिस्ता पानी डालना है आपने। ये बाकी का पानी भी चला गया, तीन ग्लास तीन ग्लास पानी डाल दिए। अब इसको कवर करके पकाएंगे दस मिनट के लिए ताकि चावलों का पानी सूख जाए। फ्लेम मीडियम टू हाई कर देंगे। दस मिनट गुजर चुके हैं तो चावल हमारे रेडी हैं। पानी इसका सारा ड्राई हो चुका है। देखें कैसे खिले खिले चावल बने हैं, एक एक दाना अलग है और मटर का कलर भी कितना अच्छा आ रहा है। फ्लेम इसकी स्लो कर देंगे और इसको 10 मिनट के लिए दम लगा देंगे। चलें तो 10 मिनट बाद मिलते हैं। तब तक हम इसके लिए रायता तैयार करते हैं। तो इसके लिए मेरे पास है एक कप दही, इसको ब्लेंडर में डालूंगी। टमाटर दो आ, मैंने काट लिए थे छोटे साइज़ के, और ये तीन क्लोव्स लहसुन के हैं, ये भी डाल दूंगी। ज़ीरा वन टीस्पून है, और साथ ही मेरे पास ये लाल मिर्ची हैं साबुत, तीन चार पीस ये डाल दूंगी और इसको ब्लेंड कर लेंगे अच्छी तरह से।
रायता हमारा रेडी है। जी तो दस मिनट गुजर चुके हैं, दम हमारा लग चुका है चावलों को, चावल रेडी हैं और कैसे खिले खिले से बने हैं। तो अब मैं इसको डिश आउट करूँगी। जी तो चावलों को मैंने डिश आउट कर लिया है। बहुत ही ज़बरदस्त खिले खिले बने हैं। ट्राई करती हूँ आपके सामने। बहुत ही मज़े की खुशबू आ रही है। ज़बरदस्त। आप भी इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और करके मुझे बताइएगा। उम्मीद है आपको मेरी आज की ये रेसिपी पसंद आई होगी। अपनी दुआओं में मुझे याद रखिएगा और अपना भी बहुत ख्याल रखें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मुझे दीजिए इजाज़त। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।